हेलो दोस्तों दोस्तों आज के क्लास में हम लोग पढ़ेंगे भारतीय इतिहास के टॉप 150 महत्वपूर्ण प्रश्न। दोस्तों आपको बता दूँ कि मैं इस क्लास में बार बार पूछे जाने वाले प्रश्न लेके आया हूँ, यानी कि इतिहास के जो सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जो भी वनडे कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं उन सारे वनडे एग्जाम के लिए ये क्लास बहुत ही हेल्पफुल होगी। दोस्तों ये क्लास नंबर नौ है। जो लोग इसके पहले का क्लास नहीं देखे हैं वो लोग हमारे आईक्यू स्टडी चैनल के Playlist में जाएंगे, वहां से उनको सीरियल वाइज वीडियो मिल जाएगा। अतः आप वहां जाके सारे क्लास को देख सकते हैं। आप सारे क्लास देखने के बाद हिस्ट्री में बिल्कुल किसी भी वनडे एग्जाम के लिए परफेक्ट हो जाएंगे। तो चलिए चलते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों आज की क्लास का फर्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता का समय कब से कब तक माना जाता है? तो दोस्तों हड़प्पा सभ्यता का समय 2350 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व तक माना जाता है। नेक्स्ट है, हड़प्पा सभ्यता का पता कब और किसने लगाया था? तो दोस्तों उन्नीसवीं शताब्दी में अंग्रेजों ने हड़प्पा सभ्यता का पता लगाया था। नेक्स्ट है, हड़प्पा सभ्यता की खुदाई कब और किसने की? सन 1921 ईस्वी में दयाराम साहनी जी ने। सन 1921 ईस्वी में दयाराम साहनी जी के द्वारा हड़प्पा स्थल की खुदाई की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता का क्षेत्र कितने किलोमीटर में फैला है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हड़प्पा सभ्यता का क्षेत्र कितने किलोमीटर में फैला है? दोस्तों बारह लाख निन्यानवे हज़ार छः सौ साठ वर्ग किलोमीटर में हड़प्पा सभ्यता फैला है। नेक्स्ट है, भारत में कहाँ कहाँ हड़प्पा सभ्यता का पता चला है? तो दोस्तों भारत में गुजरात, राजस्थान, हरियाणा और पंजाब में हड़प्पा सभ्यता का पता चला है। नेक्स्ट है, बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते के पंजों का निशान कहाँ मिला था? तो सिंधुकालीन स्थल चन्हुदड़ों में। दोस्तों सिंधुकालीन स्थल चन्हुदड़ों में बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते के पंजों का निशान मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस खेल का प्रचलन हड़प्पा के समय था? दोस्तों शतरंज खेल का प्रचलन हड़प्पा के समय में था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा में किसकी आराधना की जाती थी? दोस्तों क्वेश्चन है हमारा, हड़प्पा सभ्यता में किसकी आराधना की जाती थी? तो मातृदेवी तथा पशुपति की हड़प्पा सभ्यता में आराधना की जाती थी। नेक्स्ट है, हड़प्पा में कौन कौन सी फसलें उगाई जाती थी? तो गेहूं, जौ, कपास तथा तरबूज। हड़प्पा सभ्यता में गेहूं, जौ, कपास तथा तरबूज की फसलें उगाई जाती थी। नेक्स्ट है, हड़प्पा के समय कौन कौन से धातु मिलने के प्रमाण हैं? दोस्तों तांबा, टीन और कांस्य। तांबा, टीन और कांस्य धातु हड़प्पा सभ्यता में मिलने का प्रमाण है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सैंधववासी मीठा के लिए किस चीज़ का इस्तेमाल करते थे? क्वेश्चन है हमारा, सैंधववासी मिठाई के लिए यानी कि मीठा के लिए किस चीज़ का इस्तेमाल करते थे? तो वो शहद के लिए, मीठा के लिए शहद का इस्तेमाल करते थे। नेक्स्ट है, हड़प्पा के समय व्यापार की कौन सी प्रणाली प्रचलित थी? दोस्तों हड़प्पा के समय व्यापार की वस्तु विनिमय प्रणाली प्रचलित थी। वस्तु विनिमय का मतलब हो गया कि वस्तु का लेन देन करके एक वस्तु से दूसरे वस्तु को लेने की प्रणाली प्रचलित प्रचलित थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा में कहाँ विशाल स्नानागार के साक्ष्य मिले हैं? दोस्तों हड़प्पा में मोहनजोदड़ो में विशाल स्नानागार के साक्ष्य मिले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा में लिपि और धर्म की जानकारी कहाँ से मिलती है? तो दोस्तों हड़प्पा में लिपि और धर्म की जानकारी सैंधवकालीन मोहरों से मिलती है। नेक्स्ट है, हड़प्पा के समय कौन सी लिपि प्रचलित थी? तो दोस्तों चित्र की, चित्र वाली लिपि, हड़प्पा में चित्र वाली लिपि प्रचलित थी, यानी कि चित्रों के माध्यम से संप्रेषण करना, यानी कि जो भी इन लोगों को लिखना पढ़ना होता था वो अक्षर अक्षर लिपि यानी कि जो चित्र के माध्यम से चित्र बना करके उसको प्रदर्शित करते थे, बताते थे। नेक्स्ट है, हड़प्पा लिपि में कितने चिन्ह ज्ञात हैं? दोस्तों हड़प्पा लिपि में लगभग 400 चित्र या चिन्ह ज्ञात हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा लिपि को किस तरफ से लिखा जाता था? तो दोस्तों हड़प्पा लिपि को बाएँ बाएँ से दाएँ की ओर लिखा जाता था। नेक्स्ट है, सैंधव स्थलों से किस जगह पर सर्वप्रथम कृषि के साक्ष्य उपलब्ध होते हैं? तो दोस्तों सैंधव स्थलों से मेहरगढ़ में सर्वप्रथम कृषि के साक्ष्य उपलब्ध हुए थे। नेक्स्ट है, चावल के उत्पादन के साक्ष्य किस सैंधव पुरा स्थल से प्राप्त हुआ है? तो चावल के उत्पादन के साक्ष्य रंगपुर एवं लोथल से प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता का मुख्य बंदरगाह कहाँ था? तो दोस्तों हड़प्पा सभ्यता का मुख्य बंदरगाह लोथल में स्थित था। नेक्स्ट है, हड़प्पा सभ्यता के उत्खननकर्ता कौन है? तो हड़प्पा सभ्यता के उत्खननकर्ता दयाराम साहनी है। नेक्स्ट है, सिंधु घाटी सभ्यता का नवीनतम स्थल कौन सा है? तो दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता का नवीनतम स्थल धौलावीरा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट है, सिंधु सभ्यता के महान स्नानागार कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो दोस्तों सिंधु सभ्यता के महान स्नानागार मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट है, मोहनजोदड़ो की खुदाई से पता चला है कि तत्कालीन मकान, दोस्तों इससे पता चला है कि तत्कालीन जो उस समय के मकान थे वो पक्की ईंटों से बनाए जाते थे। नेक्स्ट है, हड़प्पा सभ्यता के लोग किस पशु से परिचित नहीं थे? तो दोस्तों हड़प्पा सभ्यता के लोग दरियाई घोड़ा से परिचित नहीं थे। मोस्ट क्वेश्चन है दोस्तों, आपको इसको रट लेना है बिल्कुल, दो बार तीन बार वीडियो देखना पड़े लेकिन इन सारे क्वेश्चनों को रट लीजिएगा, इससे आपको ही फायदा होने वाला है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
नेक्स्ट है मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो दोस्तों मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ मुर्दों का टीला है। नेक्स्ट है मोहनजोदड़ो से प्राप्त सामग्री तथा धातु खंडों से पता चलता है कि यहाँ के निवासियों को अनेक प्रकार की धातुओं का ज्ञान था, किंतु दोस्तों उस समय के निवासियों को अनेक प्रकार का के धातु का ज्ञान था, किंतु लोहे का ज्ञान नहीं था। इसका आंसर हो जाएगा लोहे का ज्ञान नहीं था हड़प्पा वासियों को। नेक्स्ट है सिंधु घाटी सभ्यता के लोग शायद मुख्य रूप से मूर्ति पूजा करते थे। इसका आंसर हो जाएगा कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग मूर्ति पूजा करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिंधु घाटी सभ्यता के लोग, दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता के लोग सूती तथा ऊनी वस्त्र बनाना जानते थे। नेक्स्ट है हड़प्पा सभ्यता के लोग संभवतः इस्तेमाल करते थे तो वो लकड़ी का हल इस्तेमाल करते थे। नेक्स्ट है हड़प्पा संस्कृति के अवशेष स्थलों का सर्वाधिक संकेंद्रण किस नदी के तट पर मिला है? तो दोस्तों सर्वाधिक संकेंद्रण सिंधु के, सिंधु नदी के तट पर मिला है, जो कि हड़प्पा संस्कृति को बताता है, उसके अवशेष स्थलों का सर्वाधिक संकेंद्रण है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट है सिंधु सभ्यता से संबंधित नृत्य करती हुई महिला की मूर्ति बनी है। दोस्तों यह कांस्य की मूर्ति बनी है। नेक्स्ट है सिंधु घाटी सभ्यता के लोग शेर, गैंडे और जंगली भैंसे से परिचित थे, क्योंकि इस घाटी के स्थानों की खुदाई में मिला है। तो दोस्तों कुछ मुहरों पर इन जानवरों के चित्र बने हुए मिलने के कारण ये पता लगा है कि ये शेर, गैंडे और जंगली भैंसे से परिचित थे। नेक्स्ट है मोहनजोदड़ो की विशालतम इमारत कौन सी थी? तो दोस्तों मोहनजोदड़ो की विशालतम इमारत महास्नानागार था। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाता है कि मोहनजोदड़ो की विशालतम इमारत कौन सी थी, तो वो महास्नानागार था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट है सिंधु घाटी सभ्यता के पतन का कारण क्या था? तो दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता के पतन का कारण अज्ञात है, इसका कोई साक्ष्य उपलब्ध नहीं है। मतलब कि साफ साफ यह है कि सिंधु घाटी सभ्यता का पतन कैसे हुआ इसके बारे में किसी को जानकारी नहीं है कुछ भी। नेक्स्ट है हड़प्पा में खुदाई का काम किसने कराया था? तो दोस्तों हड़प्पा में खुदाई का काम दयाराम साहनी जी ने कराया था। नेक्स्ट है सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि कैसी थी? तो दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि एक लाइन में दाहिने से बाएं और दूसरी लाइन में बाएं से दाहिने ओर लिखा गया था। मतलब यह है कि एक लाइन में दाहिने से बाएं यानी कि दाहिने से बाएं आया गया और फिर दूसरी लाइन में बाएं से दाहिने यानी कि एक लाइन में ऐसे आया गया, फिर ऐसे चला गया, फिर ऐसे, फिर ऐसे। अब आप शायद समझ चुके होंगे। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
नेक्स्ट है, हड़प्पा काल में तांबे की रथ की खोज किस स्थान से हुई थी? तो दोस्तों हड़प्पा काल में तांबे के रथ की खोज दैमाबाद से हुई थी। नेक्स्ट है, मृतकों का टीला किसको कहा जाता है? तो दोस्तों मोहनजोदड़ो को, मोहनजोदड़ो को मृतकों का टीला कहा जाता है। नेक्स्ट है, सिंधु वासियों ने सर्वप्रथम किसकी खोज की थी? तो दोस्तों सिंधु वासियों ने सर्वप्रथम कपास की खोज की थी। क्वेश्चन ऐसे ही सेम सेम एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि सिंधु वासियों ने सर्वप्रथम किसकी खोज की थी, तो इसका आंसर हो जाएगा कपास। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट है, मोहनजोदड़ो किस भाषा का शब्द है? दोस्तों क्वेश्चन है हमारा, मोहनजोदड़ो किस भाषा का शब्द है? तो ये सिंधी का शब्द है। नेक्स्ट है, हड़प्पा के निवासी किस युग में थे? तो ताम्रपाषाण युग में हड़प्पा के निवासी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंध सिंध सिंधु घाटी सभ्यता के प्रसार क्षेत्र का आकार कैसा था? तो दोस्तों सिंध सिंधु घाटी, ये सिंध नहीं होगा, हो जाएगा सिंधु घाटी सभ्यता के प्रसार क्षेत्र का आकार कैसा था? तो इसका आंसर हो जाएगा त्रिभुजाकार। मतलब इसका कहने का क्वेश्चन का मतलब ये हो गया कि जो सिंधु घाटी सभ्यता थी वो जो जिस क्षेत्र में रहते थे उस क्षेत्र का आकार क्या था। तो दोस्तों कुछ इसी प्रकार जैसे वो जहाँ जहाँ बसे थे वो कुछ इस प्रकार था सिंधु घाटी सभ्यता के क्षेत्र का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहिए का आविष्कार किस काल में हुआ था? तो दोस्तों पहिए का आविष्कार नौ पाषाण काल में हुआ था। नेक्स्ट है, मोहनजोदड़ो कौन सी नदी के तट पर बसा था? तो सिंधु नदी के तट पर मोहनजोदड़ो बसा था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कालीबंगा कहाँ स्थित है? तो दोस्तों कालीबंगा राजस्थान में स्थित है। नेक्स्ट है, सर्वप्रथम सिंधु सभ्यता के किस स्थल की खोज की गई थी? तो दोस्तों सर्वप्रथम सिंधु सभ्यता के हड़प्पा स्थल की खोज की गई थी। नेक्स्ट है, आर्य भारत में संभवतः कहाँ से आए थे? तो दोस्तों आर्य भारत में संभवतः मध्य एशिया से आए थे। अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो यही बिल्कुल करेक्ट होता है कि मध्य एशिया से आर्य भारत में आए थे संभवतः। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट है, अब तक सिंधु सभ्यता में कुल कितनी फसलों के उगाए जाने का संकेत मिल चुका है, साक्ष्य मिल चुका है? तो दोस्तों अब तक सिंधु सभ्यता में कुल नौ फसलों का उगाए जाने का साक्ष्य मिल चुका है। नेक्स्ट है, उत्तर वैदिक कालखंड कब से कब तक था? तो दोस्तों एक हज़ार ईसा पूर्व से छह सौ ईसा पूर्व तक उत्तर वैदिक कालखंड का कार्यकाल था। नेक्स्ट है, उत्तर वैदिक काल की जानकारी का स्रोत क्या है? तो यजुर्वेद, सामवेद तथा अथर्ववेद उत्तर वैदिक काल के जानकारी का स्रोत है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
नेक्स्ट है, उत्तर वैदिक काल में मनुष्य मनुष्य के जीवन को किन चार आश्रमों में बांटा गया है? क्वेश्चन है हमारा, उत्तर वैदिक काल में मनुष्य के जीवन को किन चार आश्रमों में बांटा गया है? तो दोस्तों, उत्तर वैदिक काल में मनुष्य के जीवन को ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ तथा संन्यास के इन चार आश्रमों में बांटा गया है। नेक्स्ट है, उत्तर वैदिक काल के महत्वपूर्ण देवता कौन थे? तो उत्तर वैदिक काल के महत्वपूर्ण देवता प्रजापति थे। नेक्स्ट है, शूद्रों के देवता के रूप में कौन प्रचलित थे? तो दोस्तों, शूद्रों के देवता के रूप में पूषण प्रचलित थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट है, उत्तर वैदिक काल में यज्ञ कौन कौन से थे? दोस्तों, उत्तर वैदिक काल में यज्ञ राजसूय, वाजपेयी, अश्वमेध, अग्निष्टोम, दोस्तों ये चार प्रकार के यज्ञ होते थे उत्तर वैदिक काल में। नेक्स्ट है, जैन धर्म के आदि प्रवर्तक प्रथम तीर्थंकर कौन थे? तो दोस्तों, जैन धर्म के आदि प्रवर्तक प्रथम तीर्थंकर ऋषभ देव थे। नेक्स्ट है, ऋग्वेद का कौन सा भाग विश्व की उत्पत्ति का उल्लेख करता है? तो दोस्तों, ऋग्वेद का दसवां मंडल, दसवां भाग विश्व की उत्पत्ति का उल्लेख करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे प्रथम आदि शिव माना जाता है? क्वेश्चन है हमारा, किसे प्रथम आदि शिव माना जाता है? दोस्तों, पशुपति महादेव को प्रथम आदि शिव माना जाता है। नेक्स्ट है, जैन ग्रंथों की रचना किस लिपि में हुई थी? तो दोस्तों, जैन ग्रंथों की रचना प्राकृतिक लिपि में हुई थी। नेक्स्ट है, जैन धर्म के द्वितीय तीर्थंकर कौन है? तो दोस्तों, जैन धर्म के द्वितीय तीर्थंकर शीतलनाथ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट है, जैन धर्म तथा बौद्ध धर्म दोनों ही विश्वास करते हैं कि दोस्तों कर्म तथा पुनर्जन्म के सिद्धांत सही हैं। जैन धर्म तथा बौद्ध धर्म दोनों विश्वास करते हैं कि कर्म तथा पुनर्जन्म का सिद्धांत बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है, जैन धर्म के उन्नीसवें तीर्थंकर कौन थे? तो दोस्तों, जैन धर्म के उन्नीसवें तीर्थंकर मल्लीनाथ थे। नेक्स्ट है, जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर कौन थे? तो दोस्तों, जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट है, वैदिक काल में चिकित्सक को क्या कहा जाता था? तो दोस्तों, वैदिक काल में चिकित्सक को भीषज कहा जाता था। नेक्स्ट है, वैदिक काल की सभ्यता तथा संस्कृति का मुख्य स्रोत क्या है? तो दोस्तों, वैदिक काल की सभ्यता तथा संस्कृति का मुख्य स्रोत ऋग्वेद है। नेक्स्ट है, जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है? तो दोस्तों, जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक महावीर स्वामी को माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
नेक्स्ट है, जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर कौन थे? तो दोस्तों जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर महावीर स्वामी थे। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि महावीर स्वामी जैन धर्म के चौथे तीर्थंकर थे, तो वो हो जाएगा चौबीसवें। नेक्स्ट है, महावीर स्वामी के निर्माण के बाद जैन संघ, जैन धर्म, ये संघ ना होकर के हो जाएगा दोस्तों, महावीर स्वामी के निर्माण के बाद जैन धर्म का अगला अध्यक्ष कौन हुआ था? तो हो जाएगा सुधर्मन। सुधर्मन महावीर स्वामी के निर्माण, निर्माण ना होकर ये निर्माण हो जाएगा दोस्तों, निर्माण यानी कि इनके डेथ कर जाने के बाद जैन धर्म का अध्यक्ष कौन चुने गए थे? तो हो जाएगा सुधर्मन। नेक्स्ट है, वैदिक काल में जौ को क्या कहा गया था? दोस्तों क्वेश्चन है कि वैदिक काल में जौ को क्या कहा गया था? तो दोस्तों जौ को यव के नाम से जाना गया था, जाना जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट है, जैन धर्म के बाईसवें तीर्थंकर कौन थे? तो दोस्तों जैन धर्म के बाईसवें तीर्थंकर अरिष्टनेमी थे। नेक्स्ट है, वैदिक काल में जाति व्यवस्था कैसी थी? तो दोस्तों वैदिक काल में जाति व्यवस्था जन्म और कर्म दोनों पर आधारित थी। नेक्स्ट है, किस फसल का ज्ञान वैदिक काल के लोगों को नहीं था? तो तंबाकू फसल की ज्ञान वैदिक काल के लोगों को नहीं था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट है, बौद्ध धर्म को पालना किस राज्य को कहा जाता है? तो दोस्तों बौद्ध धर्म को पालना के नाम से उत्तर प्रदेश राज्य को जाना जाता है। नेक्स्ट है, धातु के सिक्के सबसे पहले किस युग में मिलते हैं? तो बौद्ध युग में धातु के सिक्के सबसे पहले मिलते हैं। नेक्स्ट है, बौद्ध धर्म के प्रवर्तक गौतम बुद्ध का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो दोस्तों पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व लुम्बिनी नामक स्थान पर गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था। दोस्तों लुम्बिनी अगर भारत से आप जाते हैं तो सोनौली से, भारत का बॉर्डर और नेपाल का बॉर्डर सोनौली है, नेपाल और भारत का बॉर्डर सोनौली है, सोनौली से 30-35 किलोमीटर की दूरी पड़ती है लुम्बिनी पहुँचने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट है, आर्यों का प्रारंभिक जीवन किस पर निर्भर था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि आर्यों का प्रारंभिक जीवन किस पर निर्भर था? तो दोस्तों आर्यों का प्रारंभिक जीवन पशु चरण पर निर्भर था, यानी कि पशु की चराई करने पर निर्भर था। नेक्स्ट है, आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो दोस्तों आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ है श्रेष्ठ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस पीपल के वृक्ष को किस नाम से पुकारा गया जिसके नीचे बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी? तो दोस्तों उस पीपल के वृक्ष को बोधि वृक्ष, बोधि वृक्ष के नाम से जाना जाता है, जिसके नीचे भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? तो दोस्तों बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश सारनाथ में दिया था। नेक्स्ट है, बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली पहली महिला कौन थी? या क्वेश्चन है हमारा, बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली महिला कौन थी? तो दोस्तों बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली महिला गौतमी थी। नेक्स्ट है, किस धर्म के मंदिरों को आतिश बहराम के नाम से जाना जाता है? क्वेश्चन है हमारा, किस धर्म के मंदिरों को आतिश बहराम के नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों पारसी जो धर्म होती है, पारसी धर्म के मंदिरों को आतिश बहराम के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैदिक युग में प्रचलित लोकप्रिय शासन प्रणाली क्या थी? क्वेश्चन है हमारा, वैदिक युग में प्रचलित लोकप्रिय शासन प्रणाली क्या थी? तो दोस्तों गणतंत्रात्मक शासन प्रणाली थी वैदिक युग में। नेक्स्ट है, आर्य भारत के बाहर से आए थे और आकर सर्वप्रथम रहने लगे थे। तो दोस्तों आर्य भारत के बाहर से आए थे जो कि रहने लगे थे पंजाब के क्षेत्र में, यानी कि पंजाब में रहने लगे थे। जो आज के समय में पंजाब हमारा है उसी क्षेत्र में भारत में आर्य आकर रहने लगे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामायण और महाभारत की रचना मूलतः किस भाषा में हुई थी? तो दोस्तों रामायण और महाभारत की रचना जब मूलतः की बात की जाए तो दोस्तों रामायण और महाभारत की रचना मूलतः संस्कृत भाषा में हुई थी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत कब हुई थी? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है कि प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत कब हुई थी। जिन लोगों को इस क्वेश्चन का आंसर नहीं पता है वो लोग भी कमेंट बॉक्स में जाएंगे, वहाँ उन लोगों को कमेंट बॉक्स में ही इस क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। और जिन लोगों को पता है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करेंगे कि प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत कब हुई थी।